पाकिस्तान के लाहौर की रहने वाली एक लड़की जिसका नाम लाइबा होता है, लाइबा अपने घर से रोज़ निकलती थी और निकलने के बाद उसका एक ही मकसद होता था कि बड़े-बड़े अमीर घरों के पास जाकर रोना और रोकर एक अपनी झूठी कहानी सुनाना। झूठी कहानी में कभी वो अंधी बन जाया करती थी तो कभी उसके माँ, कभी बाप, कभी उसका भाई, परिवार के अलग-अलग सदस्य बीमार हो जाया करते थे, वो भी गंभीर बीमारी से। और सामने वाला जब उसकी बातें सुनता था तो इमोशनल हो जाया करता था और इसीलिए उस लड़की को उसके हिसाब से भी ज़्यादा पैसे दे दिया करता था। यानी कि उस लड़की का रोज़ का काम था भीख मांगने का। भीख मांगने के लिए निकल जाया करती थी और लोग उसे अच्छी खासी रकम भी दिया करते थे। धीरे धीरे करके वक्त गुजर जाता है और उसने लगभग पाँच साल में बहुत सारे पैसे इकट्ठे किए और यहाँ से पाकिस्तान से सीधे मलेशिया जाती है और मलेशिया में जाने के बाद उस भीख के पैसे से उसने दो फ्लैट खरीदे, कार खरीदी। पैसे उसके पास और भी ज़्यादा थे, इसलिए उसने अपना एक बिजनेस भी शुरू कर दिया। अब एक अच्छी ज़िंदगी जी रही है, सामान्य ज़िंदगी जी रही है। जैसे ही वो वापस मलेशिया से पाकिस्तान घूमने के लिए अपने रिश्तेदारों के पास आती है, तभी एक मीडिया कर्मी ने उससे बातचीत की और बातचीत करने के बाद पूछा कि तुम इतनी अमीर कैसे बन गई। तब उसने कहा कि झूठी कहानियाँ सुनाकर वो अमीर बनी है, आज उसके पास सब कुछ है। ये कहानी बहुत वायरल हो रही है, उस लड़की को देखकर लोगों को अजीब भी लग रहा है, लेकिन इसके बाद जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, उस कहानी को सुनने के बाद आप लोग इंसानियत की मिसाल देना शुरू करेंगे, कहेंगे कि लोग हों तो ऐसे हों, न वरना बिल्कुल भी ना हो। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है सहारनपुर और इसी की एक तहसील लगती है देवबंद। दरअसल देवबंद तहसील का एक गांव लगता है पंडोली। एक व्यक्ति जिसका जिसकी उम्र लगभग पैंसठ या सत्तर साल के आसपास रही होगी, उस व्यक्ति का नाम होता है शाहआलम। शाहआलम ने एक सोशल मीडिया पर पोस्ट कराई कि उसका पोता है जो कहीं मिसिंग हो चुका है, गायब हो चुका है, उस बच्चे को ढूंढने वाले को उचित इनाम भी दिया जाएगा। काफ़ी समय से वो लापता है। उसके लिए बाकायदा उसका फ़ोटो, साथ ही उसका नाम, पता, जो भी जन, जानकारियाँ थीं वो सब अपलोड की गई थी। अब चाहे वो व्हाट्सअप हो, सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफॉर्म, यूट्यूब, फेसबुक या अन्य माध्यमों के माध्यम से वो लगातार फ़ोटो वायरल हो रहा था। फ़ोटो वायरल होता होता उत्तराखंड के रूड़की के पास एक जगह है, उस जगह का नाम है पीरान कलियर। पीरान कलियर में एक चाय की टपरी पर बैठा हुआ एक लड़का चाय पी रहा था और जैसे ही उसने छोटू को आवाज़ दी कि छोटू ज़रा एक कप चाय लेके आना, छोटू जैसे ही उसको ऑर्डर मिलता है, छोटू चाय लेकर जब मौके पर पहुंचता है तो तभी वो लड़का इस बीच में अपने बातचीत करते करते अपने मोबाइल के पन्ने पलट रहा था, यानी कि व्हाट्सएप के अलग-अलग ग्रुप को चेक कर रहा था और ग्रुप को चेक करते करते उसको एक फ़ोटो दिखाई देता है और वो फ़ोटो उससे मैच कर रहा था। कहीं ना कहीं उस बच्चे की उम्र लगभग साढ़े पाँच साल थी जो उस फोटो में दिखाया गया था, और जो चाय लेके आता है उसकी उम्र लगभग नौ साढ़े नौ साल के आसपास थी। उसे चाय पीने वालों को थोड़ा कन्फ्यूज़न हुआ कि ऐसा ना हो कि इस बच्चे की उम्र कम है, इसकी उम्र ज़्यादा है, लेकिन शक्ल काफ़ी मैच कर रही है। तभी उसने पूछा कि बेटा तुम्हारा नाम क्या है? तो उसने कहा कि मेरा नाम शाहवेज है। और पूछा कि तुम्हारे पापा का नाम क्या है? तो उसने कहा मेरे पापा का नाम मोहम्मद नवेद है। ये दो नाम उसने फिर मोबाइल देखा, मोबाइल में देखा तो यही नाम शाहवेज और उसके पिता का नाम मोहम्मद नवेद दोनों मैच कर जाते हैं। तभी उस लड़के ने चाय की चुस्की भरते हुए मुस्कुराते हुए फ़ोन किया। फ़ोन करने के बाद बा-, बोला कि क्या शाहआलम बात कर रहे हैं? बोले जी हाँ, मैं शाहआलम बात कर रहा हूँ। आपको जिस बच्चे की तलाश है, दरअसल वो, अ, उत्तराखंड के एक रुड़की में एक शहर है, उसके पास एक पीरान कलियर है, वहीं मज़ार के पास एक चाय की टकरी, चप-, टपरी पर चाय बेचने वाले बच्चे वो कहीं मैच कर रहा है, आपको ये देखना चाहिए। दिसंबर 2022 की ये बात थी। उसके जो दादा यानी कि शाहआलम, जैसे ही सूचना मिलती है वो चाय की टपरी के पास पहुंचते हैं और उस बच्चे को गोद में लेते हैं और गोद में लेकर उसे खूब चूमते हैं, उसे खूब सारा प्यार करते हैं, क्योंकि वो बच्चा कई साल से गायब था, मिल नहीं रहा था। अब इसके बाद जैसे ही वो बच्चा घर पहुंचता है तो आसपास के लोगों का, देखने वालों का जमघट भी लग जाता है। दरअसल कहानी शुरू होती है साल 2019 के शुरुआत से। दरअसल इस घर में छोटी-छोटी बातों को लेकर मियाँ और बीबी के अंदर झगड़ा होता था। मियाँ जिसका नाम मोहम्मद नवेद होता है और उसकी बीबी का नाम होता है इमराना। इमराना और नवेद में जब झगड़ा हो रहा था तो एक दिन गुस्से में आकर ये इमराना अपने बेटे जिसकी उम्र लगभग साढ़े पाँच साल के आसपास रही होगी, उस बच्चे को गोद में उठाया और उठाने के बाद वो सीधा यहाँ से यमुनानगर हरियाणा अपनी मायके में चली जाती है, सब कुछ छोड़ छाड़ कर गुस्से में। अब क्योंकि मोहम्मद नवेद लगातार बीमार रहता था, परेशान रहता था, इस परेशान हाल में उसकी बीवी उसको छोड़कर चली गई तो वो और ज़्यादा बीमार रहने लगा। और जब और ज़्यादा बीमार रहने लगा तो एक दिन खबर मिलती है कि मोहम्मद नवेद अब इस दुनिया में रहा नहीं, यानी कि वो ख़त्म हो चुका था, मर चुका था। जैसे वो मर जाता है, उधर यमुनानगर हरियाणा में जो इमराना अपने बेटे के साथ रह रही थी तो ज़्यादा दिन मायके में उसकी चली नहीं, इसलिए उसे मजबूरी में अपना मायके भी छोड़ना पड़ा, उस घर से निकलना पड़ा। अब अपने एक रोज़गार की तलाश में, अपने काम की तलाश में, अपनी ज़िंदगी को आगे चलाने की तलाश में वो महिला जब घर से निकलती है तो भटकते भटकते उत्तराखंड के रूड़की के पास एक जगह है पीरान कलियर, वहाँ पर पहुँच जाती है। मज़ार पर जाने के बाद वहाँ की साफ़ सफाई करती थी और उस बच्चे के लिए जो भी कुछ इंतज़ाम होता था खाने पीने का, उस बच्चे का भी इंतज़ाम कर दिया करती थी। ज़िंदगी उसकी ठीक चल रही थी। इसी बीच में लॉकडाउन भी शुरू हो जाता है और एक भयंकर बीमारी, इसका नाम कोरोना होता है, वो भी शुरू हो जाती है। जैसे ही वो भयंकर बीमारी कोरोना ने अपना रूप दिखाना शुरू किया, इस महिला यानी कि इमराना को बुखार आ जाता है और जैसे ही इसे बुखार आता है तो बुखार के कुछ दिन के बाद इस महिला की मौत हो जाती है, उसका कफन दफन हो जाता है। अब ये बच्चा अपनी माँ के बिना कैसे रहे, इसलिए उस बच्चे के पास वहीं मज़ार पर बैठ के जो भी कोई लोग आते थे तो कुछ खाने को दे दिया, तो किसी ने कुछ पहनने को दे दिया। वो बच्चा कभी किसी दुकान पर जाकर भीख मांगने लगा, तो कभी किसी होटल में जाकर उसने बर्तन साफ करने शुरू कर दिए। ऐसे धीरे धीरे करके वक्त गुजर रहा था। माँ भी मर चुकी है, बाप भी मर चुके हैं। अब वो बच्चा लगातार जब भीख मांग रहा है तो करे तो क्या करे। इसी बीच में कुछ दिन के बाद यानी कि दिसंबर 2022 में एक खबर फैल रही थी आग की तरह कि एक बच्चा है जो गायब है, उसे तलाश किया जा रहा था। दरअसल अब कहानी दूसरी ये होती है कि इस बच्चे का जो असल दादा होता है जिसका नाम याकूब होता है, याकूब भी साल 2021 में ख़त्म हो जाता है, मर जाता है, क्योंकि उनकी उम्र काफ़ी हो चुकी थी। उनका बेटा पहले ही मर चुका था। उनके पास लगभग साढ़े पाँच करोड़ रुपए की अपनी संपत्ति थी, दो मंजिल उनका अपना मकान था और मरने से पहले उन्होंने वसीयत कर दी थी और वसीयत की थी अपने पोते शाहजेब के नाम। और जैसे ही शाहवेज के नाम उसने उन्होंने वसीयत की तो उसके बाद जब वो मरते हैं तो वसीयत सामने आती है और जब वसीयत सामने आती है तो वो वसीयत मिलती है याकूब के भाई शाहआलम को, जो उनके भाई होते हैं। और शाहआलम ने जैसे ही उस वसीयत को देखा तो वसीयत देख के उनकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। उन्होंने कहा कि ये तो वसीयत उनके पोते की, यानी कि उनके सगे भाई के सगे पोते की ये वसीयत है, तो क्यों ना उस बच्चे को ढूंढा जाए, तलाश किया जाए। ईमानदारी की भी अपना आप में कोई कीमत नहीं होती, इस कहानी से भी यही मिलता है। उन्होंने बड़े ही ईमानदारी के साथ अपने उस सगे भाई के पोते को तलाश करना शुरू कर दिया। अब तलाश करने के लिए वो इधर उधर सबसे पहले यमुनानगर गए, यमुनानगर हरियाणा में गए, मायके में जाकर बातचीत की। उन्होंने कहा कि वो तो यहाँ से चली गई। इसके अलावा उन्होंने और कोशिश की और पता करने की कोशिश की, लेकिन इमराना का जब कहीं आता पता नहीं चला तब उस साढ़े पाँच साल के बच्चे का एक फ़ोटो था। उस प्यारे से फ़ोटो को उन्होंने व्हाट्सएप के अलग अलग ग्रुपों में शेयर करना शुरू कर दिया। कहा कि ये बच्चा कहीं दिखा दिखाई दे, कहीं मिले तो इस नंबर पर सूचना देने की कष्ट करें। और जैसे जैसे वो लगातार फ़ोटो वायरल हो रहा था तो पीरान कलियर के उस इलाके में भी पहुंच जाता है जिस इलाके में कुछ लोगों ने उस बच्चे को देखा था जब छोटा था। लेकिन जब धीरे धीरे करके वक्त आगे बढ़ रहा था तो उस बच्चे की परवरिश भले ही चाहे भीख मांग के हो रही थी, लेकिन वो बड़ा हो रहा था। छोटे का रूप अलग होता है और जैसे जैसे बच्चा बढ़ता है उसके नान नए नक्श उसके बदल जाते हैं। लेकिन एक चाय पीने वाले एक व्यक्ति को वो लड़का दिखाई देता है तो वो सही जगह पहुंचा देता है। अब उस लड़के को जब सही जगह पहुंचाया गया देवबंद के उस गांव में, जिस गांव का नाम पंडोली होता है, वहां जब पहुंचता है अपने घर में दो मंजिल मकान में पाँच छः बीघे उसकी ज़मीन थी जिसकी कीमत लगभग पाँच छः करोड़ रुपए के आसपास बताई जा रही थी। बच्चा खुश हो जाता है। उसने कभी नहीं सोचा था कि जो ज़िंदगी भीख मांगकर गुजार रहा है आज वो एक अच्छी ज़िंदगी जिएगा, साथ ही अपने परिवार के लोगों से मिलेगा, परिवार में जो और बच्चे हैं उनके साथ खेलेगा कूदेगा और उसे भीख मांगने की जगह उसे एक अच्छा बस्ता मिलेगा, यानी कि वो बैग मिलेगा, उसमें किताबें होंगी और वो स्कूल जाएगा। एक पत्रकार ने जब उस बच्चे से पूछा कि बेटा तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, तो उस बच्चे ने कहा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ। अब मैं डॉक्टर ज़रूर बनूंगा, क्योंकि उसके दादा, जो उसके दादा के सगे दादा के भाई थे शाहआलम, उन्होंने कहा कि मैं इस बच्चे की हर ख्वाहिश, हर बात पूरी करूंगा और उसे अच्छे से अच्छे स्कूल में दाखिला दिलाकर उसे जैसी वो पढ़ाई करना चाहता है, जैसे आगे बढ़ना चाहता है, मैं उसे आगे बढ़ाने में पूरी मदद करूंगा। दोस्तों, कहते हैं कि कर्मों की सज़ा बिल्कुल मिलती है, कहते हैं कर्मों का फल भी ज़रूर मिलता है। और इंसान चाहे वो किसी भी जाति, किसी भी धर्म का क्यों ना हो, जो अच्छे कर्म करते हैं तो मरने के बाद हर धर्म की कहानी एक जैसी ही है कि मरने के बाद उसको जन्नत मिलेगी या स्वर्ग मिलेगा, या बुरे कर्म करेगा तो नर्क मिलेगा। इसीलिए इसके दादा से जब पूछा गया, उन्होंने कहा कि ये मेरे भाई के पोते की ज़मीन थी, मैं इसमें बिल्कुल भी बेईमानी नहीं कर सकता, ना ही करना चाहता, क्योंकि हर इंसान को अपने कर्मों का फल भोगना पड़ेगा। दादा ने भी तो ईमानदारी दिखाई थी, वसीयत करके चले गए, और जो चचेरे दादा थे उन्होंने भी ईमानदारी दिखाई, उन्होंने इस बच्चे को उसका हक दिया, अब उसकी पढ़ाई करा रहे हैं। दोस्तों, ऐसे ही अच्छा इंसान बनना चाहिए, ऐसे ही अच्छे काम करने चाहिए, ऐसे ही अच्छी अच्छी मिसाल पेश करनी चाहिए। मिसाल पेश करने से लोगों को भी अच्छी अच्छी सीख मिलती हैं। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य सिर्फ आपको जागरूक करना है, ताकि आप भी अच्छे अच्छे काम करें, आगे बढ़ें और नाम रोशन करें। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।